घर पर हम आटा बिस्किट बनाने वाले हैं, यानी कि Wheat flour biscuit. चलिए बना लेते हैं। इसके लिए हमने आटा लिया है। आटे में थोड़ा सा घी डाल दीजिए, लगभग दो छोटे चम्मच घी डालना है और घी रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, मेल्टेड घी आपको नहीं यूज़ करना है। और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देना। अब इसमें हम चीनी डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप आटा लिया था, उसके लिए एक चौथाई कप मैंने चीनी डाला है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए चीनी, पानी और आटे को अच्छे तरीके से हम गूंथ लेंगे। आटा थोड़ा सा सख्त रखना है, मतलब रोटी की तरह बिल्कुल गीला आटा नहीं सानना है, हल्का सा टाइट रखिए और आटे को अच्छे से मिक्स कर लेना है, बहुत ज़्यादा गूंथना नहीं। ये आटा बनकर रेडी हो गया है बिस्किट के लिए। चलिए हम बिस्किट को शेप देकर रेडी कर लेंगे। तो हम लोई ले लेंगे, यानी कि इसका एक गोला बना लेंगे और अब चकले बेलन की मदद से इसके हम बेल लेंगे। हल्का सा मोटा ही बेलिएगा, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। और ये किनारे से फटेंगे तो कोई बात नहीं है, चकले पे थोड़ा सा घी या तेल लगा लीजिए आप। और बस इसे अब हम फटाफट से बेल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने बेल कर रेडी कर लिया, हल्का सा मोटा रखा है। और जो ढक्कन होता है ना बॉटल का, वो लेना है और उससे आपको मतलब छोटे छोटे biscuit, mini wheat flour biscuit हमने बनाकर रेडी कर लिया। यहाँ पर तेल कढ़ाई में डाल करके पहले से हाई फ्लेम पे गर्म करके रखा था। अब जब आप इसे फ्राई करेंगे तो गैस का फ्लेम मध्यम रखिएगा। मध्यम आंच पे अलटते पलटते हुए Biscuits को हम गोल्डन ब्राउन होने तक का पकने देंगे, इंतजार करेंगे। लगभग ढाई से तीन मिनट का समय लग जाता है और ये बहुत ज़्यादा खस्ता बिस्किट बनकर रेडी होता है। और आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होता है। यहाँ पर बिस्किट हमारे अच्छे तरीके से पक चुके हैं, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो मैं इसे अब निकाल लेती हूँ और बाकी के बिस्किट इसी तरीके से फ्राई करके हम रेडी कर लेंगे। ये खाने में बहुत ज़्यादा डिलीशियस है और बनाना आप सभी ने देखा कितना ज़्यादा आसान है। तो इसे ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी को पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। इस खस्ता और डिलीशियस आटे से बने हुए बिस्किट को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छी लगेगी रेसिपी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my recipe.